नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पहली बार धरती पर उतरी है यह देवी। जी हाँ दोस्तों, आखिर क्यों उतरी है यह सच्चाई जानकर आपके भी सीने में रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि जीवन काल में देवी देवता अवश्य अवतार लेते हैं। हालांकि यह देवी देवता कभी किसी की भलाई करने के लिए उतरते हैं तो कभी किसी की बुराई का अंत करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, और यह समय यह देवी आप सभी के जीवन काल में ऐसा चमत्कार करने वाली है, ऐसा खुशखबरी देने वाली है कि दोस्तों आपका दिन बदल जाएगा, आपका समय बदल जाएगा। और जो खुशखबरी आपको आने वाले समय में देने वाले हैं दोस्तों, यकीन मानिए आप पूरा जीवन इन्हें भूल नहीं पाओगे। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सभी गहरी बातें बताने वाले हैं,
जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में ऐसे घटनाएं करने वाले हैं जिन्हें सुनकर आप सभी के होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप सभी के जीवन काल में एक नहीं बल्कि पांच बड़ी खुशखबरी मिलने वाले हैं, जिनसे दोस्तों आप सभी का दिल और दिमाग प्रसन्न तो होगा, साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि आपके जीवन में चल रही सभी परेशानियां का अंत कर देगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों अब आपके दुख के दिन खत्म हो चुके हैं। अब आप सभी के जीवन काल में खुशियों का पल आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों यह सभी कार्य आप सभी के जीवन काल में साक्षात माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि माँ लक्ष्मी की कृपा जिनके भी जीवन काल में हो जाए तो दोस्तों उन सभी के जीवन काल में उनका बेड़ा पार हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, और पिछले कई समय से आप समस्याओं से, परेशानियों से और बहुत सारे तकलीफों से जूझ रहे हैं, लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि असली वही होता है जो कि हर प्रकार के दुख दर्द समस्याओं से जूझने के साथ साथ ईश्वर में रमा रहे, ईश्वर के प्रति भक्ति भाव रहे। जी हाँ दोस्तों, पिछले समय में दुख दर्द को देखते हुए अपने जीवन काल में माँ लक्ष्मी को कभी नहीं भूले हैं। समय समय पर माँ लक्ष्मी को आप दिल से याद करते हैं। माँ लक्ष्मी पर आप सभी का भक्ति भाव बहुत ही स्वच्छ है और दोस्तों इसी कारण आपके जीवन काल में माँ लक्ष्मी प्रसन्न हुए हैं और आप सभी का भाग्य बदल चुके हैं। आप सभी के जीवन काल में पांच ऐसी बड़ी खुशखबरियां मिलने वाले हैं दोस्तों, जिन्हें सुनकर आप सभी का होश उड़ जाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपको अपने जीवन काल में कौन सी गलती दोबारा नहीं करनी है, ताकि दोस्तों आपके जीवन काल में कोई भी परेशानी आए नहीं। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों आपको बता दें कि यह समय आपको कुछ कार्य को भी करने से बचने होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इसमें वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को जानेंगे कि ऐसे में आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में पारिवारिक जीवन प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा भाव से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा और माँ लक्ष्मी जी आपके घर परिवार में खुशियों से भर देंगे। जी हाँ दोस्तों, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक अच्छे विचार से, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी। एक कुम्हार माटी से चिलम बनाने जा रहा था। उसने चिलम का आकार दिया। थोड़ी देर में उसने चिलम को बिगाड़ दिया। माटी ने पूछा, अरे कुम्हार, तुमने चिलम अच्छी बनाई, फिर बिगाड़ क्यों दिया? कुम्हार ने कहा, अरे माटी, पहले मैं चिलम बनाने की सोच रहा था, किंतु मेरी मति बदल गई और अब मैं सुराही बनाऊंगा। ये सुनकर माटी बोली, रे कुम्हार, मुझे खुशी है तेरी तो सिर्फ मति ही बदली, मेरी तो जिंदगी ही बदल गई। चिलम बनती तो खुद भी जलती और दूसरों को भी जलाती। अब सुराही बनूंगी तो स्वयं भी शीतल रहूंगी और दूसरों को भी शीतल रखूंगी। जी हाँ दोस्तों, यदि जीवन में हम सही फैसला लें तो हम स्वयं भी खुश रहेंगे और दूसरों को भी खुशियाँ दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि इन दिनों में माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरियाँ, क्या-क्या उपलब्धियाँ आपको देने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों इन दो दिनों का जो समय आपके लिए रहेगा, माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपके पक्ष में रहेंगे। आपका ग्रह गोचर धन की आवक की दिशा दिखा रहे हैं। आपको किसी भी कार्य के प्रति की गई मेहनत के सुखद परिणाम मिलने वाले हैं। फोन द्वारा कोई शुभ समाचार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। घर से संबंधित नई वस्तुओं की खरीदारी भी होगी। किसी समारोह में जाने का भी अवसर बनेगा। दोस्तों ध्यान रखें कि सुनी सुनाई बातों पर विश्वास न करें। अमल करने से पहले उचित जानकारी लें। अपनी कार्यशैली व योजनाओं को व्यवस्थित रूप से संपन्न करने का प्रयास करें। जल्दबाजी के चक्कर में आप कुछ काम अधूरे भी छोड़ सकते हैं, इन पर आप अवश्य ही ध्यान दें।
दोस्तों इस समय काफ़ी चीज़ें आपके पक्ष में सुचारू रूप से संपन्न होती जाएंगे। सिर्फ इतना ध्यान रखना कि किसी भी काम को करने से पहले उसके सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं पर विचार अवश्य करें। विद्यार्थी वर्ग पढ़ाई और करियर से संबंधित गतिविधियों को लेकर गंभीर रहेंगे। दोस्तों इन दिनों में आपका समय बहुत ही अनुकूल है। दोस्तों परिवारजनों के साथ नई योजना पर गंभीरता से विचार होगा और उचित निष्कर्ष भी निकलेंगे। मानसिक सुख शांति बनी रहेगी। आप अपने आत्मविश्वास और मनोबल द्वारा किसी विशेष लक्ष्य को हासिल करने में भी समर्थ रहेंगे।
युवाओं को प्रतिस्पर्धा के क्षेत्र में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। गृह गोचर आपके लिए बेहतरीन परिस्थितियां बना रहा है। आपकी सकारात्मक और संतुलित सोच द्वारा योजनाबद्ध तरीके से संपन्न होते जाएंगे। दोस्तों, जनसंपर्क का दायरा बढ़ेगा। आप अपने आप को मानसिक व भावनात्मक रूप से सशक्त महसूस करेंगे। प्रकृति आपका भरपूर सहयोग कर रही है। अपनी पूरी क्षमता और मेहनत अपने कामों को पूरा करने में लगा दें, आपको जरूर ही सफलता मिलेंगे। आज किसी खास कार्य के प्रति आपका पूरा ध्यान केंद्रित रहेगा। बेहतरीन तरीके से अंजाम देने में भी समक्ष रहेंगे। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके पिछले कर्मों का फल इन दिनों में आपको एक चमत्कारी के रूप में देने वाले हैं, जिससे कि दोस्तों आपके घर और परिवार में खुशियों भरा माहौल रहेगा। आपके उत्तम गृह गोचर बना हुआ है। किसी संभव कार्य के आचार्य की बनने से मन में बहुत अधिक प्रसन्नता रहेगी, परंतु अपने व्यक्तिगत मामलों का खुलासा बाहरी लोगों के साथ समक्ष न करें, इससे आपके कोई कार्य व्यवधान दूर होंगे। दोस्तों, परिवार में कुछ समय से चल रही व्यवस्था दूर करने के लिए आपका प्रयास काफी हद तक सफल होगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने व्यक्तित्व कार्य में ध्यान दे पाएंगे। बच्चों की शिक्षा और करियर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। दोस्तों, दिन कुछ मिले जुले प्रभाव वाला रहेगा। इसमें कोई नया काम शुरू करने के लिए समय बहुत ही आपके लिए अनुकूल है। आप अपने जीवन में बुद्धि और दिमाग के चलते ऐसी कामयाबी हासिल करेंगे कि दोस्तों लोग देखकर आपको सराहना करेंगे। दोस्तों, आपके वहीं लव लाइफ के बारे में बात करें तो घर के परिवार में सुखद माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों में नजदीकियां बढ़ेगी, जिसकी वजह से मन प्रफुल्लित रहेगा। वैवाहिक संबंधों में नजदीकियां बढ़ेगी। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावना का सम्मान करें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात कर लें तो गले की किसी प्रकार की इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है। लापरवाही ना बरतें तथा उचित इलाज लें। दोस्तों, इन दिनों में आपका खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है, इसलिए स्वास्थ्य पर ध्यान दें। आपका शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेगा। दोस्तों, आप बात करें तो आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, अगर आपके घर की बरकत रुक गई है तो दोस्तों धन की देवी माँ लक्ष्मी की पूजा करने से रुकी हुई बरकत आपस आ जाती है। माँ लक्ष्मी को केसर से रंगे हुए चावल अर्पित करें और पूजा के बाद इन चावलों को साफ कपड़े में लपेटकर अपने घर की तिजोरी में रख दें। ये उपाय करने से खोई हुई बरकत आपस आ जाएगी। वहीं दोस्तों, आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।